Hello and welcome to our channel SOLO TALES और आज की हमारी मूवी का नाम है कैच इन टाइम। ये मूवी साल 2020 में रिलीज हुई थी और ये एक सच्ची घटना पर बेस्ड मूवी है जो कि चाइना में हुई थी। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। मूवी की शुरुआत में हम पांच चोरों को एक फ्रेंडशिप स्टोर लूटता हुआ देख पाते हैं। फ्रेंडशिप स्टोर वो स्टोर हुआ करते थे जब चाइनीज लोग उनके देश में आने वाले टूरिस्ट या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को एंटीक चीज़ें बेचा करते थे ताकि उनकी दोस्ती दूसरे देश के लोगों से बनी रहे। लेकिन अब उन स्टोर्स में कॉमन लोग भी जा सकती हैं। खैर, इन चोरों के ग्रुप का नाम ईगल गैंग होता है और इन चोरों के नाम जून, फ्लैक्स, मैक्स, टाइलर और फॉक्स होती हैं। ये लोग चोरी करते टाइम एक पुलिस ऑफिसर किम को अगवा कर लेते हैं। वैन में जून किम पर गन तानते हुए कहता है कि तुम मुझे एक जोक सुनाओ और मैं तुम्हें जाने दूंगा, लेकिन किम जून की बातों से जरा सा भी नहीं डरता। तभी जून का एक मेंबर कहता है कि पुलिस की कार अभी भी उनका पीछा कर रही है, जिसे सुनते ही जून किम की आंखों पर पट्टी बांधकर उसे अपना मास्क पहनाकर वैन से बाहर फेंक देता है। यहाँ पुलिस वाले किम को चोर समझकर उसे लॉकअप में डाल देते हैं और अब हम लॉकअप में किम को देख पाते हैं। इधर हमें पता चलता है कि किम आज ही टीम कैप्टन के तौर पर ट्रांसफर हुआ था। मूवी जाती है फ्लैशबैक में और इधर किम रास्ते में खड़ा था, तभी ऑफिसर लियोन किम को लेने आता है क्योंकि किम का आज पहला दिन था। सेम टाइम पर ईगल गैंग फ्रेंडशिप स्टोर में घुसकर शटर बंद करके चोरी करना शुरू कर देती है। दूसरी तरफ किम और लियोन रेड सिग्नल होने पर रुक जाती हैं। तभी किम की नजर फ्रेंडशिप स्टोर पर जाती है जिसका शटर बंद होता है, जिसे देख किम को कुछ गड़बड़ लगता है क्योंकि आमतौर पर स्टोर्स बंद नहीं होते। यहाँ किम गाड़ी से उतरकर लियोन को कहता है कि उसे कुछ काम है, वो बाद में आ जाएगा, तुम यहाँ से जा सकते हो। तो ये सुन लियोन वहाँ से चला जाता है। किम शॉप के अंदर झांकता है तो उसे पता चलता है कि अंदर चोरी हो रही है। शॉप के अंदर जून शॉप के एक स्टाफ को गोली से उड़ा देता है। वहीं बाहर किम की नजर ईगल गैंग के एक मेंबर पर पड़ती है, जिस पर किम हमला करके उसे हथकड़ी पहनाकर पुलिस को फोन बूथ से कॉल करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी ईगल गैंग किम को पकड़ लेती है और उसे वैन में लेकर फरार हो जाती है। और यही सीन हमने मूवी की शुरुआत में देखा था। प्रेजेंट में लियोन ऑफिसर चोई और ऑफिसर बिल को बताता है कि किम ही उनका नया कैप्टन है, जिसे सुनते ही ऑफिसर चोई किम को लॉकअप से निकालते हैं। इधर किम उन ऑफिसर से पूछता है कि उन चोरों का क्या हुआ, तो बिल कहता है कि वो चोर फरार हो गए। इसके बाद सीन पुलिस ऑफिसर्स की मीटिंग पर आता है। यहाँ पर सारे पुलिस ऑफिसर किम को बताते हैं कि पहले भी ऐसी बहुत सी मर्डर्स और चोरी हो चुकी है और शायद ये चोरी भी ईगल गैंग ने की है। साथ ही में इस गैंग में पांच नहीं बल्कि छह मेंबर्स हैं जिन्हें आज तक किसी ने नहीं देखा। तो किम कहता है कि मैंने उन चोरों में से एक चोर का कान अपने दांत से काट दिया था, यानी कि वैन में किम ने जून के कानों को अपने दांत से काट दिया था।
आगे किम जब उन गोलियों को देखता है तो बताता है कि वो चोर हमें भटकाने के लिए अलग अलग देशों के गन्स को यूज करते हैं। वहीं सेम टाइम पर जून एक कैलेंडर सेलर माकी से मिलता है, जो कि जून को विदेशी बंदूक बेचा करता था। आज तक माकी ने भी जून का चेहरा कभी नहीं देखा था। वहीं दूसरी तरफ किम सोचने लगता है कि उन चोरों को कैसे पता चला कि पुलिस कहाँ से आ रही है, और तभी उसे समझ आ जाता है कि वैन में पांच लोग इसलिए थे क्योंकि छठा मेंबर यानी कि ल्यूक कहीं दूर से पुलिस की गाड़ी को देखकर उन चोरों को सेफ जगह से निकलने के लिए गाइड कर रहा था। इसके बाद सीन सीधा ईगल गैंग पर आता है और इधर जून एक टावर से अपने नेक्स्ट टारगेट प्लेस को देख रहा होता है, जिसके बाद फ्लैग सभी मेंबर्स को बताता है कि वो लोग अगली चोरी बैंक में करने वाले हैं, जहां पर चार लॉकर्स हैं, लेकिन उन लॉकर्स को खोलने में बहुत टाइम लगेगा और शायद तब तक पुलिस भी वहां आ जाएगी। तो जून बैंक के लॉकर्स के डिस्क्रिप्शन को देखकर कहता है कि उसे इन लॉकर्स को तोड़ने के लिए एक रस्सी की जरूरत पड़ेगी, जिसके बाद ये लोग रात को एक सुनसान सी बिल्डिंग में जाकर बैंक में चोरी कैसे करनी है उसकी प्रैक्टिस करती हैं और चोरी करने का मैक्सिमम टाइम सेवन मिनट्स रखते हैं। इसके बाद next day eagle gang suit boot पहनकर बैंक के सामने वाले रेस्टोरेंट में जाकर नूडल्स ऑर्डर करती हैं। वहां पर काम करने वाली एक छोटी बच्ची बताती है कि नूडल्स बनने में दस मिनट लगेंगे, तो जून कहता है कि तुम नूडल्स रेडी रखो, हम दस मिनट में बैंक से पैसे लेकर आते हैं। जिसके बाद ये लोग सीधा बैंक के अंदर जाकर अपनी अपनी पोजीशंस ले लेती हैं और मास्क पहनकर सारे गार्ड्स को गोली से उड़ा देती हैं और सिर्फ सात मिनट के अंदर ही पूरा बैंक लूट कर निकल जाती हैं। चोरी होने की थोड़ी देर बाद ही पुलिस वहां आ जाती है, जो कि देखती है कि उन चोरों ने चार लॉकर्स सिर्फ एक रस्सी से चंद सेकंडों में तोड़ दिया। इधर किम अपना दिमाग लगाता है और लियोन को अपने जूते के फीते निकालने को कहता है। फिर किम उस फीते को एक पेंसिल से बांधता है और बीच में एक गांठ बांधकर दूसरे हिस्से को दूसरी पेंसिल से बांध देता है, जिसके बाद किम जैसे ही गांठ लगे हिस्से को मोड़ने लगता है वैसे ही दोनों पेंसिल्स बीच में टूट जाती हैं। किम कहता है कि इस ट्रिक को एम्पलीफाइड गेन कहती हैं। आगे किम अपनी टीम के साथ बैंक से बाहर निकल जाती हैं और ठीक इन ऑफिसर्स के सामने से ईगल गैंग अपनी गाड़ी लेकर निकल जाती है। यहाँ पर किम आसपास इन्वेस्टिगेशन करते करते उसी रेस्टोरेंट में पहुंचता है जहाँ पर ईगल गैंग ने खाना खाया था। पुलिस वालों के घुसते ही छोटी बच्ची कहती है कि आप लोगों के आने से पहले छह लोग यहाँ आए थे, जिन्होंने बताया था कि आप लोग उनके जाने के बाद इधर जरूर आएंगे और उन लोगों ने आप लोगों के खाने के लिए पैसे भी दे दिए हैं। तो किम उस बच्ची से कहता है कि हमें वही डिश दो जो उन लोगों ने ऑर्डर की थी। वो लड़की उन्हें वही सेम डिश देती है। लियोन कहता है कि उन लोगों को कैसे पता चला कि हम इधर आने वाले हैं और वो लोग बैंक में चोरी करने के बाद इधर खाना खाने क्यों आए थे। तो ऑफिसर ननाको बताती है क्योंकि नॉर्मली पुलिस इन्वेस्टिगेशन करते टाइम आसपास की जगह पर इन्वेस्टिगेशन करने जरूर आती है। जिसके बाद किम कहता है कि वो लोग नूडल्स खाने नहीं बल्कि हम पर नजर रखने के लिए आए थे। तभी किम की नजर एक टावर पर जाती है जहाँ पर जून चोरी करने से पहले बैंक के आसपास के इलाकों को देख रहा था और अब किम कहता है कि उन चोरों को नेक्स्ट चोरी करने के लिए जरूर नए हथियारों की जरूरत पड़ेगी।
इसके बाद हम नेक्स्ट डे किम और लियोन को देख पाते हैं। इधर लियोन बताता है कि उसे पता चला है कि यहाँ पर एक ही इंसान है जो विदेशी हथियार बेचता है और उसका नाम माकी है। वो एक कैलेंडर सेलर है, जिसके बाद किम माकी को ढूंढकर उसे गन बेचने के लिए बहुत मारता है और उसे बताता है कि उसके बेचे गए गन से कितने लोगों की जानें गई हैं। तो यहाँ माकी कहता है कि वो आगे से ऐसा नहीं करेगा। इधर इन लोगों के पास माकी के खिलाफ कोई सबूत नहीं थे, इसलिए किम उसे जाने देता है। इसके बाद किम सेम वही मूवी देखता है जो अक्सर जून गन लेते टाइम यहाँ देखा करता था। अब नेक्स्ट सीन में हम ईगल गैंग को देख पाते हैं जो लूटे हुए पैसों का हिसाब लगा रहे थे। इसके कुछ दिन बाद जब सारे ऑफिसर्स लंच कर रहे थे तभी इन्हें इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ईगल गैंग एक बैंक लूट रही है। ये सुनते ही किम अपनी टीम के साथ वहाँ पहुँचता है। किम उन पांच मेंबर्स को देख के जल्दी से बैंक के पास वाली ऊंची बिल्डिंग के अंदर जाकर ऊपर चढ़ने लगता है, क्योंकि अगर इधर पांच लोग हैं तो जरूर छठा मेंबर ऊंची बिल्डिंग से नजर रख रहा होगा। किम को बिल्डिंग में गुस्सा देख जून जल्दी से फ्लैक्स को बताता है कि बिल्डिंग से निकल जाओ, लेकिन अब बहुत देरी हो चुकी थी क्योंकि फ्लैक्स को किम गोली मार देता है, जिस कारण फ्लैक्स बिल्डिंग से नीचे गिर जाता है। वहीं नीचे पुलिस ने ईगल गैंग को चारों ओर से घेर लिया था। यहाँ जून अपने लोगों से कहता है कि मास्क पहन लो, जिसके बाद ये लोग पुलिस की तरफ जाने लगती हैं और फायरिंग शुरू कर देती हैं। तभी ननाको नोटिस करती है कि कार में एक बच्ची है और वो बिना सोचे समझे उसे बचाने के लिए चली जाती है और इसी बात का फायदा उठाकर ईगल गैंग कई हद तक भागने में कामयाब हो जाती है। इधर जून देखता है कि फ्लैक्स जिंदा बच गया है, लेकिन वो भागने के लायक नहीं था, इसलिए जून फ्लैक्स पर बॉम्ब फेंक देता है ताकि फ्लैक्स उनके खिलाफ गवाही ना दे सके। कि तभी किम ऊपर से एक बड़े से लोहे के बोर्ड को गोली से शूट कर देता है जो कि ईगल गैंग की गाड़ी पर गिरती है, लेकिन तभी सामने से दो बेवकूफ अपनी गाड़ी लेकर आ जाती हैं और ईगल गैंग उनकी गाड़ी पर कब्जा कर लेती है। इधर किम को जून पर बहुत गुस्सा आता है और वो उसे घूर कर अपनी गैंग के साथ निकल जाता है। अब नेक्स्ट सीन में हम लियोन को देख पाते हैं जिसे बहुत गुस्सा आता है कि वो चोर बचकर निकल गई, जिसके बाद किम ननाको पर गुस्सा करता है क्योंकि वो बिना बुलेट प्रूफ जैकेट पहने बच्ची को बचाने के लिए चली गई थी। किम कहता है कि इंसान को पहले अपनी सेफ्टी देखनी चाहिए तभी दूसरों की मदद करनी चाहिए। जिसके बाद सीन ईगल गैंग पर आता है जिन्हें बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि उनके टीम का एक मेंबर मारा गया था। इधर जून इन सबको एक मैप दिखाते हुए कहता है कि अब हमारे काम को फैलाने का टाइम आ गया है। इसका मतलब अब ये लोग चाइना के बाकी स्टेट्स को भी अपना टारगेट बनाने वाले हैं। लेकिन इससे पहले जून किम के लिए लूटे गए पैसों में से कुछ पैसे उसके ऑफिस में भेजता है ताकि वो पुलिस वालों को चिढ़ा सके। फिर हम एक डॉक्यूमेंट्री देख पाते हैं कि ईगल गैंग तीन से चार सालों में चाइना के बहुत से स्टेट को लूट लेती है और एक बार भी पुलिस के हाथ नहीं आती। फिर प्रेजेंट में किम की टीम जब करंटली लूटी गई लोकेशन पर पहुंचती है तो इधर वो देखते हैं कि पब्लिक बहुत ही ज्यादा वायलेंट हो चुकी थी, लेकिन किम इन्हें शांत करवाता है और यकीन दिलाता है कि वो ईगल गैंग को पकड़ कर रहेगा। जिसके बाद किम उस स्टेट के मैप के बारे में पूछता है। इस स्टेट में पांच ऐसे लोकेशंस थे जहां पर चोरी की जा सकती थी और अब सिर्फ एक ही जगह ऐसी बची थी जहां पर चोरी होनी बाकी थी अब रात को हम जून को देख पाते हैं, जिसे रैन नाम की एक लड़की टकराकर भाग जाती है और उस लड़की के हाथ से एक टैरोट पेपर कार्ड गिर जाता है। असल में उसे वहां बैठे एक टैरोट कार्ड रीडर ने बताया था कि वो जिसके साथ भी रिश्ते में आएगी उसका अंतिम परिणाम बहुत बुरा होगा। इसी कारण से वो बिना पैसे देकर भाग गई थी और एक ऊंचे से टावर के पास जाकर सुसाइड करने का सोचती है। लेकिन तभी जून उसे पीछे से बोलता है कि इतने ऊपर से मरने के बाद तुम बहुत गंदी दिखोगी। तो रैन कहती है कि वो बस नज़ारा देख रही है और वो अक्सर यहाँ आती है। आगे वो जून को बताती है कि जब तुम थर्ड फ्लोर से नीचे देखते हो तो तुम्हें सिर्फ आसपास गंदगी दिखाई देगी, लेकिन अगर तुम वही नज़ारा तीसरे माले से देखोगे तो वो नज़ारा बहुत शानदार होगा। इसे सुन जून रैन से बहुत इम्प्रेस हो जाता है और इधर इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। अब कुछ दिनों बाद किम अपनी टीम से कहता है कि अगर ईगल गैंग हम पर नज़र रख रही है तो हमें भी उन पर नज़र रखनी चाहिए, जिसके बाद किम सारी जगहों पर कैमरा लगवा देता है। लेकिन इन कैमरास की तरफ देखकर पब्लिक ही पुलिस वालों को बुरा भला कह रही थी और अपना फ्रस्ट्रेशन उतार रही थी। वहीं दूसरी तरफ ईगल गैंग थोड़ा सावधानी से काम करने लगी थी। अब सीन पुलिस स्टेशन पर आता है। इधर बिल और लियोन को दो बैंक्स का सिक्योरिटी गार्ड बना दिया गया था, जिस कारण बिल को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि वो ईगल गैंग को एक भी पैसा ले जाने नहीं देगा। वहीं किम, जो कि सीसीटीवी फुटेज को बहुत टाइम से देख रहा था, उसे ऐसा हेलुसिनेशन होता है कि उसके आसपास सबने ईगल गैंग का मास्क पहन रखा है, यहाँ तक कि वो खुद को भी उस मास्क को पहना हुआ दिखता है और बेहोश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम रैन को देख पाते हैं जो कि प्रेग्नेंट थी और वो ये बात जून को बताती है तो जून बहुत खुश होता है। रैन जून को उसकी माँ से मिलवाने को कहती है। यहाँ तक कि रैन ने जून की माँ के लिए एक कान की मशीन भी खरीदी थी उन्हें गिफ्ट करने के लिए। यहाँ जून अब बड़ा हाथ मारने की सोचता है, जिसके बाद हम कुछ कोड्स को देख पाते हैं। असल में ईगल गैंग कभी भी अपनी चोरी को सिंपली वे में डिस्कस नहीं करती थी। ये लोग बुक्स के कोड, पेजेस, नंबर्स, डेट का इस्तेमाल करके चोरी प्लान करते थे। अब हम नेक्स्ट सीन में ईगल गैंग के चार मेंबर्स को बैडमिंटन खेलता देख पाते हैं। इधर जून पूछता है कि मैक्स कहाँ है, तो फॉक्स बताता है कि वो स्मगलिंग के काम से बाहर गया है, जिसे सुन जून कहता है कि क्या चोरी से उसका घर नहीं चलता। फॉक्स कहता है कि हमारे पैसे जल्दी खत्म होने वाले हैं, साथ ही में स्मगलिंग करने में कोई मारा नहीं जाता। यहाँ पर फॉक्स फ्लेक्स की बात कर रहा था, जिसे सुनते ही जून को गुस्सा आ जाता है और वो फॉक्स को मारने लगता है। लेकिन ल्यूक इन्हें एक दूसरे से दूर करता है और बताता है कि मैक्स की वाइफ का हाल ही में एक बच्चा हुआ है और हम भी मैक्स के साथ काम कर रहे हैं, तुम भी हमारे साथ स्मगलिंग के बिजनेस में शामिल क्यों नहीं हो जाती। तो जून कहता है कि अब चोरी करने का टाइम आ गया है, जिसे सुनकर टाइलर हंसने लगता है। इसके बाद हम किम की टीम को देख पाते हैं, जिन्हें ननाको बताती है कि आज ही वुजियांग ओल्ड सिटी के आठ बैंक से एक वैन गुजरने वाली है, क्योंकि ये सारे बैंक एक ही ब्रांच के हैं और वो लोग इतने पैसों को बैंक से निकालकर सेफ जगह पर ले जा रहे हैं। अब सीन सीधा बैंक के वैन के ड्राइवर चैन और माइकी पर आता है, जो कि बैंक से पैसे निकालकर वैन में डाल रहे थे। ये दोनों सात ब्रांच से ऑलरेडी पैसे निकाल चुके थे और आठवें ब्रांच की तरफ जा रहे थे, लेकिन तभी माइकी को पता चलता है कि आज चांद डेट पर जाने वाला है, इसलिए माइकी चांद के पैसों से एक गिफ्ट खरीदता है ताकि चांद वो गिफ्ट अपनी गर्लफ्रेंड को दे सके।
वहीं ईगल गैंग आठवें ब्रांच के बाहर खड़ी होकर वैन का इंतजार कर रही थी। तभी एक बच्चा खेलते खेलते उनके पास आ जाता है तो जून उस बच्चे को ग्रेनेड पकड़ाकर कहता है कि अब इससे खेलो। दूसरी तरफ पुलिस टीम चोरों को पकड़ने का प्लान बनाते हुए आठवें ब्रांच की तरफ निकल जाती है। इधर सीन वापस से आठवें ब्रांच की तरफ आता है और इधर वो दोनों गार्ड्स वैन में पैसे भरने लगती हैं। यहाँ हमें पता चलता है कि चांद की गर्लफ्रेंड ही इस ब्रांच की कैशियर मैरी है, जो कि आज की डेट के लिए बहुत खुश होती है। यहाँ जैसे ही ये दोनों पैसे वैन में डाल देती हैं, वैसे ही ईगल गैंग चान और माइकी को मैरी के सामने ही गोली से उड़ा देती हैं। ये देख मैरी सदमे में चली जाती है, लेकिन वहाँ फायरिंग हो रही थी, इसलिए ब्रांच की एक स्टाफ मैरी को नीचे छिपा लेती है। गोली चलता देख वहाँ के इलाके की एक लेडी पुलिस को इन्फॉर्म कर देती है। यहाँ जैसे ही ईगल गैंग ब्रांच से थोड़ा आगे जाती है, वैसे ही इनकी गाड़ी किम की टीम से टकरा जाती है और अब फायरिंग होना शुरू हो जाती है। यहाँ पर फॉक्स ईगल गैंग की टीम का मेंबर मारा जाता है। इधर जब ईगल गैंग की गाड़ी पुलिस की गाड़ी से टकराई थी, तब ऑफिसर बिल का पैर गाड़ी में फंस गया था, जिसे लियोन निकालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी जून बिल पर गोली चला देता है और अपनी वैन को बाहर निकालने की कोशिश करता है, लेकिन बिल मरते समय भी वैन के पीछे का गेट खोल देता है, जिस कारण से जब ईगल गैंग भाग रही होती है तभी उनके पैसों से भरे सारे बॉक्स नीचे गिर जाते हैं और वो एक भी पैसा नहीं ले जा पाती, जिस कारण गुस्से में जून बम ब्लास्ट करके चला जाता है। इसके थोड़ी देर बाद एक पुलिस की मीटिंग होती है, जिसमें किम बताता है कि आज बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स, मासूम लोग जैसे किसी का बच्चा, किसी का दोस्त, किसी का लवर, किसी का पति और किसी का भाई मारा गया, और साथ ही में हमारा सबसे काबिल दोस्त जिसने अपने मरने से पहले कहा था कि वो इस बार उन चोरों को एक भी पैसा नहीं ले जाने देगा, उसने भी मरते टाइम अपनी बात रखी और उन चोरों को एक भी पैसा ले जाने नहीं दिया। ये सुनकर ननाको और लियोन को बहुत रोना आता है, क्योंकि बिल उनके साथ बहुत टाइम से था और उनका बहुत अच्छा दोस्त था। यहाँ पर ये लोग ये डिसाइड करते हैं कि अब ये लोग उन चोरों को कहीं से भी ढूंढ निकालेंगे, जिसके कुछ दिनों बाद इन्हें मैक्स और टाइलर का पता चल जाता है, लेकिन ये दोनों भागने लगती हैं। इसी बीच दोनों ही शूट आउट में मारे जाते हैं, लेकिन जब मैक्स को गोली लगी थी उसने अपने ऊपर बम फोड़ दिया था, जिस कारण ऑफिसर लियोन जख्मी हो जाता है और उसे अपना एक हाथ गंवाना पड़ता है। किम की टीम को मैक्स और टाइलर के पास से कुछ कोट्स और बुक्स मिलते हैं, जिनसे ये लोग ये पता लगाते हैं कि जून की वाइफ रैन प्रेग्नेंट है और अब ये लोग रैन के सामने वाली बिल्डिंग से उसके ऊपर नजर रखने लगती हैं। फिर कुछ दिनों बाद उस एरिया में जून आता है और बिल्डिंग में एंटर करता है, लेकिन वो रैन के सामने वाले घर में जबरदस्ती घुसकर वहां के लोगों को बांध देता है और रैन को देखने लगता है। इधर पुलिस वालों ने रैन का फोन टैप कर रखा था, इसलिए रैन कुछ भी बोलती वो उन्हें सुनाई देता। यहाँ जून रैन को कॉल करता है और कहता है कि अब मैं जो भी बोलूं उसका जवाब सिर्फ हम में देना। आगे जून कहता है कि मुझे भूल जाओ, क्योंकि अगर मैं फंसा तो मैं कभी भी जेल से नहीं निकल पाऊंगा और तुम्हारी भी लाइफ बर्बाद हो जाएगी। वो रैन से ये भी कहता है कि उसके साथ बिताए गए सारे यादें और फोटो को खत्म कर दो।
यहाँ रैन रोते रोते हमें जवाब देती है और कॉल कट हो जाता है, जिसके बाद रैन चुप होकर अपने सारे बालों और जून से जुड़ी हुई शादी की फोटो को तबाह कर देती है, जिसे पुलिस वाले और जून दोनों देख रहे थे। यहाँ जून डस्टबिन में एक पेपर फेंक कर चला जाता है। ये वही पेपर था जो उस टैरेट कार्ड रीडर ने रैन के लिए पढ़ा था। रैन भी अपना सामान लेकर बिल्डिंग से निकल जाती है, लेकिन किम और ननाको और बाकी पुलिस ऑफिसर्स उसे पकड़ लेती हैं और उसके घर में छानबीन करने लगती हैं। ये लोग रैन से जून के बारे में पूछती हैं, पर रैन उन्हें कुछ नहीं बताती और कहती है कि तुम उसे कभी भी नहीं पकड़ पाओगे। तभी उन पुलिस ऑफिसर्स को रैन और जून के वेडिंग का कार्ड और एक बुक मिलता है। तो किम उस वेडिंग स्टूडियो में जाकर इनकी आईडी लेकर जिससे रैन की शादी हुई थी उसकी पिक निकलवाने को कहता है और अब कुछ समय बाद ही इन्हें वो शादी की फोटो भी मिल जाती है। साथ ही में वहाँ मिली गई बुक से पता चलता है कि अब जून एक थिएटर में फायरिंग करने वाला है, जिसके बाद ये लोग उस थिएटर में जाकर जून का वेट करती हैं। इधर जून आकर गन निकालकर लोड ही करता है, लेकिन तभी पुलिस उसे पकड़ लेती है। लेकिन जब किम उस बंदे का चेहरा देखता है तो उसे लगता है कि ये जून नहीं है और हकीकत में भी ये जून नहीं था, ये तो जून का भाई ल्यूक था, जिसने अपने भाई को बचाने के लिए अपना कान काट कर जून की जगह ले ली थी। और असल में जो वेडिंग फोटो स्टूडियो से पुलिस ऑफिसर्स को मिला था उसमें भी ल्यूक ही था और जून ने पुलिस वालों को फिर से बेवकूफ बनाया था। फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि रैन ने जून के कहने पर दो फोटोज क्लिक करवाई थी, एक जून के साथ और एक ल्यूक के साथ, और पुलिस को ल्यूक की फोटो मिली थी। सभी को लगता है कि जून पकड़ा गया, जिस कारण से पब्लिक में बहुत हल्ला मच जाता है, लेकिन अभी भी किम और ननाको को ये सब इतना इजी नहीं लग रहा था। फिर एक दिन लियोन किम के पास आता है और बताता है कि माइकी ने खुद को गोली से मारकर आत्महत्या कर ली है, क्योंकि लास्ट शूट आउट में उसके बीवी बच्चे मारे गए थे और उसके पास मुझे कोडर मिला है जिसमें जून कोड भेजा करता था। यहाँ पर किम लियोन का बहुत शुक्रिया अदा करता है और अब रैन के घर से मिले हुए जून के सारे सामानों को देखने लगता है, जिसमें उन्हें एक शहर का मैप नहीं मिलता, जबकि बाकी सारे शहरों के मैप जून के पास थे, बट एक ही शहर का मैप जून के पास नहीं था। जिसे देख किम बताता है कि जब भी हम अपने घर जाते हैं तो हम मैप का इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि हमें उस जगह के बारे में पता होता है। इसका मतलब यूमफेंग सिटी ही जून का बर्थ प्लेस है। और जैसा कि इन्हें रैन के घर से एक ईयर मशीन मिली थी, उससे ये लोग ये समझ जाते हैं कि जून की एक मॉम है जिन्हें सुनाई नहीं देता। वहीं सेम टाइम पर हम जून की मॉम को देख पाते हैं, जिसे जून एक ईयर मशीन देता है, जिससे उसकी मॉम बहुत खुश हो जाती है। असल में जून की मॉम एक बाथ हाउस चलाती है। इसके बाद दोबारा सीन किम और ननाको पर आता है, जो कि जून के होम टाउन में पहुंच चुके थे, लेकिन इतनी बड़ी जगह में जून को ढूंढ पाना वो भी बिना फोटो के बहुत मुश्किल था। इसीलिए ये लोग जून के कोड का वेट करती हैं और एक रात इन्हें जून का मैसेज उस कोडर पर आता है, जिसमें लिखा था कि जहाँ पर बारिश होती रहती है वहाँ पर जल्द ही बारिश बंद हो जाएगी, वहाँ मुझे तुम मिलना।
इस कोड से किम कुछ नहीं समझ पाता। फिर एक रात जब किम शावर ले रहा होता है तभी उसे ये कोड समझ आ जाता है और वो ननाको से इस जगह जितने भी बाथ हाउस हैं उनकी लिस्ट निकालने को कहता है। ननाको बताती है कि इस एरिया में टोटल अड़तीस बाथ हाउस हैं। तो अब किम कहता है कि अब हमें अलग अलग होके बाथ हाउस चेक करनी होंगी, जिसके बाद किम घूमते घूमते जून की माँ के बाथ हाउस में एंटर कर जाता है और जून की मॉम के कान में मशीन देखकर समझ जाता है कि यहीं उसे जून मिलेगा। जून की मॉम किम से डर जाती है और वो समझ जाती है कि कुछ गड़बड़ होने वाली है, क्योंकि उन्हें भी पता था कि जून एक चोर है। यहाँ पर किम ननाको को बैकअप बुलाने को कहता है और अब इधर किम एक टॉवल पहनकर जून के साथ पूल में घुस जाता है। इधर किम और जून का आमना सामना होता है। इधर तो जून ने मास्क भी नहीं पहना हुआ था। किम जून के कटे हुए कान से और उसकी आवाज़ से उसे पहचान जाता है, जिसके बाद ये दोनों बस टॉवल पहनकर लड़ने लगते हैं और इन दोनों में जमकर लड़ाई होती है, जिसकी आवाज़ बाहर तक जून की मॉम को आ रही थी, लेकिन वो किसी को भी बुला नहीं सकती थी और ना ही पुलिस की मदद ले सकती थी, क्योंकि इधर उनका बेटा ही गलत था, यानी कि गलत काम करने का नतीजा हमेशा ही गलत होता है। इसलिए जून की मदर अपने कानों की मशीन निकाल देती है, क्योंकि वो ये सब सुनना नहीं चाहती थी। वहीं अंदर किम जून पर भारी पड़ता है और उसे हथकड़ी पहनाकर उस पर गन तान देता है। हालांकि जून किम को उसे गोली से मारने के लिए बहुत उकसाता है, लेकिन किम कानून को अपने हाथ में नहीं लेता और वो जून को नहीं मारता। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि अब ये केस सॉल्व हो जाता है और अब सीन जून पर आता है, जिसके सारे बालों को पुलिस वाले काट देती हैं और उसे सूट बूट पहनाकर एक सुनसान जगह पर ले जाती हैं। यहाँ जून के चेहरे पर हम पहली बार डर देख पाती हैं और इधर जून का कत्लेआम कर दिया जाता है। इसके बाद ये मूवी इधर ही खत्म हो जाती है। ये मूवी एक ट्रू इंसिडेंट पर बेस्ड थी जो कि साउथर्न चाइना में 1990 के दशक में घटी थी और इस गैंग के लीडर का नाम जांग सन था और इसकी टीम ने बहुत सारी चोरियां और मर्डर किए थे, जिस कारण से चाइना में उस टाइम बहुत दबदबा का माहौल था और लोग पुलिस पर यकीन नहीं कर पा रही थी। जैंग ने चोरी करते टाइम लगभग 50 से भी ज्यादा लोगों को मारा था और घायल किया था। फिर साल 2000 में डिटेक्टिव जोंग चैंग ने जांग को पकड़ लिया, जिसके एक साल बाद उसका कत्लेआम कर दिया गया और यहीं उसकी भी कहानी खत्म हो गई। तो होप है कि आपको ये मूवी पसंद आई होगी।